Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ काव्या। आज की वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी समर्स में हमें किस तरह प्लांट को Repot करना है। तो जो हम नर्सरी से प्लांट्स लाते हैं उन्हें हम समर्स में किस तरह Repot कर सकते हैं। तो कई कमेंट्स मुझे आते हैं कि रिपोर्टिंग के बाद उनका प्लांट जो है शॉक में चला गया है, तो किन बातों का ध्यान हमें रखना है ताकि हमारा प्लांट रिपोर्टिंग के बाद भी काफ़ी अच्छे से ग्रो करता रहे। तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा। तो हम जो है प्लांट लवर्स शॉपिंग करना तो कभी भी नहीं छोड़ते हैं, वो चाहे कोई भी सीज़न हो, हमें शॉपिंग करना काफ़ी पसंद है। और समर्स में भी हम काफ़ी सारे ऐसे प्लांट्स ऐड करते हैं हमारे गार्डन में, क्योंकि स्प्रिंग सीज़न होता है जहाँ पर आपको बहुत सारे प्लांट्स अपने गार्डन में ऐड करना चाहिए। बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट्स, ऑर्नामेंटल प्लांट्स आप ऐड कर सकते हो, क्योंकि अभी जो है इन सभी प्लांट का ग्रोइंग सीज़न स्टार्ट होता है। तो समर्स में भी आप प्लांट को बहुत ही ईजीली अपने घर पर लाकर Repot कर सकते हो और आपके प्लांट भी काफ़ी अच्छे से चलेंगे। बस कुछ बातों का ध्यान आपको रखना है। तो सबसे पहले हम जो है बात करते हैं, जब भी आप प्लांट को लाते हो नर्सरी से तो आप कुछ दिन के लिए उसे ऐसे ही रखिएगा, तुरंत आप Repot मत कीजिएगा। अगर आप लोकल नर्सरी से लेते हो प्लांट तो आप जो है तुरंत Repot मत कीजिएगा। अगर आप ऑनलाइन प्लांट ऑर्डर करके मंगवाते हो तो आपको जो है तुरंत उसे Repot कर लेना चाहिए, क्योंकि ट्रा-, जो ट्रैवलिंग में है प्लांट जो है शॉक में जा सकता है। तो आप जो है तुरंत ऑनलाइन प्लांट्स को Repot कर लीजिएगा। अब कहाँ रखना है ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप ऐसे ही जो भी हमारे पॉली बैग में प्लांट लगे होते हैं उन्हें ज़मीन पर आपको नहीं रखना है, क्योंकि ज़मीन गर्मी में काफ़ी हीट प्रोड्यूस करता है ज़मीन से। तो अगर आपने ग्रो बैग को ऐसे ही ज़मीन पर रख दिया तो इसके जो नीचे के जो रूट्स होते हैं फ्रेंड्स प्लांट के, वो बर्न हो सकते हैं और कई बार कुछ ऐसे रूट्स होते हैं जिनके डैमेज होने की वजह से हमारा प्लांट मर भी सकता है। रिपोर्टिंग के बाद वो तुरंत ही मर जाएगा। तो जब भी आप प्लांट को लाते हो नर्सरी से तो चार पाँच दिन तक आपको इसे Repot तो करना नहीं है, और इन चार पाँच दिनों में आप चाहो तो इसे किसी पॉट में लगा दीजिएगा या फिर आप इसे किसी पानी में आप डिप करके रख सकते हो। तो मेरा ये जो प्लांट आप देख रहे हो ये लगभग एक से डेढ़ महीना पुराना प्लांट है और अभी तक जो है मैंने इसे Repot नहीं किया, क्योंकि मेरा ध्यान ही नहीं गया। ये जो है मैंने किसी पॉट में रख दिया था और काफ़ी सारे उसमें प्लांट ग्रो कर रहे हैं, तो मेरा ध्यान नहीं गया। तो आज मुझे दिख गया था तो मैंने सोचा चलिए एक वीडियो बना देती हूँ। तो समर्स में भी देखिए आप इस तरह रूट्स निकलते हैं, तो ऐसे में आपको ज़मीन में नहीं रखना है, आपको किसी भी पॉट में या फिर आप जो है पानी में हल्का पानी आप ले लीजिए किसी भी कंटेनर में और उसमें रख दीजिएगा चार पाँच दिन तक, ताकि हमारे रूट्स काफ़ी सेफली रहे। और नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्रेंड्स इन्हें Repot कब करना है। तो जब भी आप प्लांट को Repot करते हो स्पेशली समर्स में, तो आपको इवनिंग में Repot करना है। इवनिंग में जो है हमारा जो टेम्परेचर जो है लो हो जाता है, जिसकी वजह से एटमॉस्फेयर कूल हो जाता है। और ऐसे में अगर आप Repot करते हो तो प्लांट किसी भी तरह के स्ट्रेस में नहीं जाएगा और उसके रूट्स स्टेबल हो जाएंगे उसी पॉट में।
अब पॉट की बात कर लेते हैं तो आप हो सके तो क्ले पॉट लीजिएगा, अगर आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप प्लास्टिक पॉट या फिर आप ग्रो बैग भी ले सकते हो। और जो भी आप पॉट लेते हो फ्रेंड्स उसके अकॉर्डिंग आपको लेना है, यानी रूट बॉल के अकॉर्डिंग आपको पॉट लेना है। अगर आपका रूट बॉल प्लांट का छोटा है तो आप छोटे पॉट में इसे Repot कीजिएगा और उसे हर साल या फिर दो साल में एक बार उसे दोबारा Repot कर सकते हो। अगर आपने बड़े पॉट में छोटे रूट बॉल वाला प्लांट लगा दिया तो वो जो है रूट्स ग्रो करता रहेगा, जिसकी वजह से भी कई बार जो है प्लांट स्ट्रेस में आ जाता है और उसकी वजह से भी आपका प्लांट मर सकता है। तो रूट रूट बॉल के अकॉर्डिंग ही आप पॉट लीजिएगा। अब सॉइल की बात करते हैं तो ये जो प्लांट मेरा है ये फाइकस की वैरायटी है, तो इसमें मैं जो है किसी भी तरह का एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र्स ऐड नहीं करूँगी क्योंकि मेरे सॉइल में ऑलरेडी थोड़ा फर्टिलाइज़र है, तो मैं इसमें सिर्फ वर्मी कंपोस्ट ही ऐड करूँगी। बट अगर आप फ्लावरिंग प्लांट लगा रहे हो तो आपको कुछ फर्टिलाइज़र्स ऐड करने हैं। तो जब भी आप प्लांट को Repot करते हो तो हो सके तो आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के साथ ही प्लांट को Repot कीजिएगा, जैसे कि आप बोन मिल ले सकते हो, वर्मी कंपोस्ट या काउडंग ले सकते हो, आप सीवीड ग्रैनुल्स ज़रूर ऐड कीजिएगा, नीम खली ज़रूर ऐड कीजिएगा, आप थोड़ा सा वुड ऐश ऐड कर सकते हो, थोड़ी चाय की पत्ती आप ऐड कर सकते हो और थोड़े से बनाना पील्स या फिर एगशेल्स भी आप ऐड कर सकते हो। तो अभी तो फ़िलहाल मेरा ये एक फोलिएज प्लांट है, इसलिए मैंने देखिए सिर्फ वर्मी वर्मी कंपोस्ट ही ऐड किया है। बट अगर आप फ्लावरिंग प्लांट को लगा रहे हो, Repot कर रहे हो, तो इन फर्टिलाइज़र के साथ ही आप प्लांट को Repot कीजिएगा। अभी फ़िलहाल आप किसी भी तरह का केमिकल फर्टिलाइज़र्स यूज़ मत कीजिएगा रिपोर्टिंग करते वक्त। आप चाहो तो थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट डाल सकते हो इस सॉइल में ताकि प्लांट शॉक से बच। अब हम पॉट में प्लांट को लगाते हैं तो ड्रेनेज होल होना काफ़ी ज़रूरी है पॉट में। तो अगर आपका क्ले पॉट है तो एक होल चलेगा, बट अगर आप प्लास्टिक पॉट में लगा रहे हो तो एक से ज़्यादा आप होल कर लीजिएगा या फिर आप एक बड़ा होल कर लीजिएगा और उसे ढक दीजिएगा किसी clay pots से। आप पॉट के नीचे जो ड्राइड लीव्स होते हैं जो ब्राउन कलर के, वो आप डाल सकते हो ताकि आने वाले टाइम में वो फर्टिलाइज़र में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला। तो जब भी आप प्लांट को लगाते हो तो एक हाइट ज़रूर आप चेक कर लीजिएगा। पॉट में दो इंच की जगह आपको छोड़नी है, बहुत ज़्यादा डीप आपको नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा ऊपर भी नहीं लगाना है, क्योंकि जब भी हम वाटरिंग करते हैं तो पानी एक दो इंच अगर आप छोड़ते हो तो पानी अच्छे से जो है रूट बॉल तक पहुंचेगा। अगर आपने बहुत ज़्यादा ऊंचा लगा लिया तो पानी बाहर भी निकल सकता है, जिसकी वजह से डीप रूट तक पानी नहीं पहुंच पाएगा। जो रूट बॉल होता है फ्रेंड्स समर्स में हमें उसे बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है। समर्स में हीट की वजह से अगर हमने इसका रूट बॉल डिस्टर्ब कर दिया तो रूट्स जो है, कई बार जो ऐसे रूट्स होते हैं जो डेलिकेट रूट होते हैं, अगर उसमें डैमेज हो गया तब भी हमारा प्लांट शॉक में जाता है। तो आप हमेशा रूट बॉल को बिना डिस्टर्ब किए ही समर्स में Repot कीजिएगा।
तो अब जो है मैं इस पॉट में अच्छे से मिट्टी भर लेती हूँ। पानी ज़रूर देना है आपको रिपोर्टिंग के बाद, तो अच्छे से आप पानी दीजिएगा जब तक ड्रेनेज होल से ना निकले। और इसे आपको रख देना है किसी शेडी लोकेशन में, यानी आपको इसे डायरेक्ट सनलाइट में अभी नहीं रखना है। लगभग सात से आठ दिन के बाद आप इसे मॉर्निंग की सनलाइट दे सकते हो। उसके बाद आप धीरे धीरे इसकी जो है सनलाइट का जो टाइम है वो इंक्रीज़ कर सकते हो। इस तरह आपका प्लांट जो है काफ़ी अच्छे से सेट हो जाएगा पॉट में। और आप रेगुलर इंटरवल पे यानी 10 या 12 दिन के गैप में आप एक बार नीम ऑयल ज़रूर स्प्रे कर लीजिएगा ताकि किसी भी तरह का पेस्ट अटैक हमारे प्लांट पर ना हो और आपका प्लांट सेफली हेल्दी ग्रो करता रहे। तो ये था फ्रेंड्स आज का वीडियो, हमें समर्स में किस तरह हमारे प्लांट्स को Repot करना है। तो I hope ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए and thanks a lot for watching my videos friends.